हेलो crypto फैमिली, आज मैं इस वीडियो में आपसे टैक्सेशन से रिलेटेड बात करूंगी और आपको बताऊंगी कि क्या-क्या करना होगा हमको इसके लिए। इस वीडियो में मैं आपको सारे डिटेल्स में बताऊंगी किस तरह से कितना पे करना होगा, कितना टैक्स हमें देना पड़ेगा, तो ताक-, ताकि कितना हमें प्रॉफिट हो सके, लेकिन टैक्स कितना पे करना पड़ेगा, ये सब मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। तो बिना वीडियो को स्किप किए लास्ट तक बात कीजिएगा ताकि सारे इन्फॉर्मेशन आपको अच्छे से समझ में आ सके और आपका डाउट अच्छे से क्लियर हो सके। तो इंडिया में टैक्सेशन से रिलेटेड जो न्यूज़ आ रही है वो जानने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि गवर्नमेंट जो प्लान कर रही है वो डिस्कस करेंगे तो डिटेल में हम मैं इसमें बात करूंगी। तो आप देख सकते हो कि ये कॉइनडेस्क के साइट पे मैं आपको दिखा रही हूँ कि यहाँ पे लिख रहा है कि India's tax authorities began seizing assets to the address alleged tax evasions last year and initially identify the six exchange. इसका मतलब क्या हुआ, अगर आपने कोई भी टैक्स चोरी की है, न्यू वाले की बात नहीं कर सकते, मैं ओल्ड वाले की बात कर रही हूँ, अभी पुराने वाले के बारे में बात कर रही हूँ कि आप फंस सकते हो, क्योंकि इंडियन गवर्नमेंट की नज़र सारे एक्सचेंज पर होती है, तो आपको फ़ाइन देना ही पड़ेगा, देना ही पड़ सकता है। अगर आपने इनकम किया है, एक बार बताते हैं कि अगर आपने इनकम किया है 2.5 लाख के ऊपर, एक एग्जांपल के रूप में 2.5 लाख के ऊपर इनकम किया है, तो आपको पुराने वाले स्लैब में टैक्स पे करना ही पड़ेगा। और अगर आपने 5 लाख के ऊपर टैक्स, अ, प्रॉफिट किया है तो आपको हर हाल में टैक्स भरना पड़ेगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि 11 crypto exchange allegations on tax evasion है, मतलब 11 crypto में जिसमें बड़े-बड़े आते हैं, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे, यहाँ देख सकते हो coin D X A, buy coin and Unicoin, this इतने बड़े-बड़े इंडियन एक्सचेंज पे आते हैं। तो इसके लिए टैक्स से बचने की कोशिश नहीं करें, वरना पेनल्टी लग सकती है और आप बड़े में फंस सकते हो, मतलब आपको ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकता है। तो, तो अब मैं बात करूंगी न्यू वाले अपडेट के बारे में, क्या न्यू वाले अपडेट आया है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर कि जो 1 अप्रैल, यहाँ पे लिखा है एम्प्लॉयमेंट फ्रॉम 1 अप्रैल, 1 अप्रैल से जो न्यू रूल आ रही है कि 30% मीन्स अगर आप 1000 इनकम कर रहे हो crypto से तो आपको 300 रुपये टैक्स पे करना ही पड़ेगा हर हाल में। तो ये बात, ये जो रूल है ये कितना सही है कितना गलत है, ये गवर्नमेंट के से आ रही है, तो इसमें होल्ड लग सकता है। तो इसके बारे में बहुत सारे रूमर्स भी फैल रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट में जाने के लोग बात कर रहे हैं, तो ये सब जो होगा वो बात की बात है। पर जो अभी न्यूज़ आ रहा है कि टैक्स पे करना पड़ेगा, उसके अनुसार से जो न्यूज़ के अनुसार से कि 30% टैक्स पे करना पड़ेगा 1 अप्रैल से।
आप यहाँ पे देख सकते हो। तो मैं एक पूरे टैक्सेशन को वीडियो लाऊँगी जहाँ की मैं माइनिंग करते हुए, फिर यील्ड फार्मिंग करते हुए और crypto को सैलरी निकाल कर आती तो फिर वहाँ कितना और किस तरह से टैक्स पे करना होगा पूरी जानकारी आपको बताऊँगी। तो इसके लिए आपको मेरा चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर नोट बेल आइकन को नहीं प्रेस किया नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा जिससे आपको कोई अपडेट मिस ना हो सके। और मैं अब थोड़ा आपको मार्केट की ओर के लेके चलती हूँ जहाँ पे आप देखोगे क्योंकि मार्केट जो है अभी थोड़ा इंक्रीज़ हो रहा है। तो अब चलते हैं बिटकॉइन के अपडेट पर क्या-क्या अपडेट आया हुआ है। तो आप देख सकते हैं ये मैं कॉइन मार्केट कैप पे आ चुकी हूँ जहाँ पे आपको बिटकॉइन के बारे में थोड़ा सा मैं बताने वाली हूँ क्या मार्केट में अपडेट है। तो आप देख सकते हो जो बिटकॉइन है वो अपना रेसिस्टेंस को ब्रेक कर दिया है और अभी का प्राइस आप देख सकते हो फोर्टी सेवन के डॉलर अप्रॉक्स है अभी। तो ये ऑल टाइम अपने, अपने जो ऑल टाइम हाई को भी पार कर रहा है और अब 48 के को ब्रेक करता है तो ये 52 के एंड 55 या 56 के तक जा सकता है। पर हमेशा स्टॉप लॉस आपको ये ध्यान रखना है कि पर हमेशा आपको स्टॉप लॉस लगा कर रखना है। अगर आप स्टॉप लॉस नहीं लगाना जाना चाहते हैं तो क्योंकि अगर ये नीचे ब्रेक होती है तो लॉस हो सकती है। अगर आप लॉन्ग टाइम तक रखना चाहते हैं तो आपको स्टॉप लॉस का भी कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एक्सपर्ट का कहना है कि इस ईयर के लास्ट में बिटकॉइन एट्टी को, एट्टी के को क्रॉस करते हुए दिखेगी। तो आप सबको यही अपडेट मैं बताने आई थी अबाउट जो मैंने अभी टैक्सेशन के बारे में बताया, और मैं पूरा डिटेल में बताऊंगी नेक्स्ट वीडियो में लेके आऊँगी टैक्सेशन के ऊपर में, तो उसमें मैं आपको सारे अच्छे से डिटेल में समझाऊँगी। तो आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ कमेंट करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और हाँ, ये बेल आइकन को ज़रूर दबा देना ताकि कोई भी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके और आप उस तरह से उसका नोटिफिकेशंस का यूज़ करके आप अपना प्रॉफिट और टैक्स को किस तरह से पे करना है वो भी जान सके। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।